Class nine social science subject annual examination 2023 की जो परीक्षाएँ संचालित हैं विद्यालयों में, NCERT बुक से बनाया गया पेपर आप लोगों की काफ़ी सहायता कर सकता है आप लोगों के एनुअल एग्जाम के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि क्वेश्चन समझते हैं क्या क्वेश्चन आप लोगों को पढ़ने हैं। देखिए पहला क्वेश्चन पार्ट ए में आप लोगों को मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन करना है, जिसमें आप लोगों को चार सूटेबल ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से कोई एक ऑप्शन ही करेक्ट होगा, उसको आप लोगों को ढूंढना है। पहला question, the most crowded country in the world is. देखिए क्राउडेड कंट्री मतलब सबसे ज़्यादा जहाँ पर लोग हैं वो कौन सी दे, देश है? China, India, UK, none of these, ये आप लोग समझ गए होंगे, पॉपुलेशन वाले चैप्टर से हैं। Which one is, which one of the is not an active of tertiary sector. देखिए इनमें से कौन सा टर्सरी सेक्टर के अंतर्गत नहीं है? पहला ट्रांसपोर्ट, बैंकिंग, मैन्युफैक्चरिंग, टूरिज्म। तो चार ऑप्शन में कौन सा टर्सरी सेक्टर के अंतर्गत नहीं आता? Third question, national food programme was launched in. तो नेशनल फूड प्रोग्राम जो लॉन्च किया गया वो कब लॉन्च किया गया? 2005, 3, 4 and the last one is 2001। तो फूड प्रोग्राम आप लोग अच्छे से तैयार कर लीजिए। Which state has the maximum number of people living below poverty line. देखिए नंबर ऑफ जो पीपल्स हैं जो रहते हैं पॉवर्टी लाइन, गरीबी रेखा के नीचे, तो मैक्सिमम नंबर जो पीपल है, संख्या कहाँ पर सबसे ज़्यादा मिलेगी? उड़ीसा में, बिहार में, राजस्थान या मध्य प्रदेश, चारों में से कहाँ पर जो है गरीबी सबसे ज़्यादा है, ये आपको बताना है। Which of the following bio reserve of India is not included in the world network of bio reserve. तो कहाँ पर नहीं पाया जाता है? मानस, गल्फ ऑफ मन्नार, सुंदरबंस, नंदा देवी, इन चारों में से कहाँ पर नहीं है, इंक्लूड नहीं किया जाता है। Next question number 6, how do forest influence the climate of a place. किस प्रकार फॉरेस्ट ऑफ क्लाइमेट, देखिए प्लेस, हाउ डू फॉरेस्ट, जंगल जो बने हैं, इन्फ्लुएंस मतलब बढ़ावा देते हैं क्लाइमेट ऑफ ए प्लेस, तो modify local climate, cause rainfall, control wind force and temperature, and the last one is all of the above. तो ये सभी उत्तर सही आपको लगता है तो जरूर लगाएँ। सातवां क्वेश्चन है, द जजेस can be removed only through. The जजेस क्या रिमूव कर सकते हैं? पार्लियामेंट्री लॉ या फिर इम्पीचमेंट या कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ या फिर एनी, इनमें से कोई ऑप्शन नहीं है, none of the following. Eight question, who command supreme political authority in India on behalf of the people. तो कौन on the behalf of people जो कमांड देता है सुप्रीम कमांड पॉलिटिकल अथॉरिटी को, वो कौन होता है? प्रेसिडेंट होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है, parliament, and the last one is supreme court. तो ये आपको बताना है। Ninth question, when was the railway line laid between Bombay and Thane. देखिए पहली ट्रेन जो चली थी वो कब चली थी आप लोगों को ज्ञात हो गया, 1851, 52, 53, 54, चारों में से कोई एक ऑप्शन सही है। बॉम्बे और थाने के बीच चली जो ट्रेन थी वो कब, समय बताना है। Which European power establishes colony in the Indonesia. तो इंडोनेशिया की बात हो रही है, British, Portuguese, French and the last one is Dutch.
Eleventh question, when was the Indian forest service set up? देखिए फॉरेस्ट सर्विस सेटअप कब तैयार किया गया था? 1860, 1864, 1862 and the last one is 1868। Question number 12, in which state Bastar is located at present? देखिए कहाँ पर है? बिहार में, झारखंड, छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश, चारों में से कौन सा सही ऑप्शन है आपको बताना है। Who found Nazis party? देखिए नाजी पार्टी के संस्थापक कौन थे? बिस्मार्क थे, हिटलर थे, नेपोलियन बोनापार्ट थे या फिर सरदार निकोलस द्वितीय, इनमें से कौन सही है? Bismarck was the chancellor of England का था, ऑस्ट्रिया का था, पुर्तगाल का था या जर्मनी का था, ये बताना आपको। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, फिफ्टींथ वाला। Who stabilise the Weimar Republic? Germany, England, Russia, Italy. Question number 16, who enacted the policy of state socialism? Hitler ने, लेनिन ने, बिस्मार्क ने या इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। In which year was the first census done in India? Option है 1872, 1882, 1884 and the last one 1886। ठीक है, अगला question number 18, who appoint the prime minister of India, chief justice of supreme court, president, Lok Sabha speaker, इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। Second last question multiple choice question का, social indicator of poverty is क्या है? Illiteracy rate, lack of access of to health, lack of job opportunities या फिर सभी ऑप्शन सही है। Last question, poverty is visible in, देखिए विजिबल इन है तो विलेज में होगा या झुग्गीज इन सिटीज़ में होगा या एट कंस्ट्रक्शन साइट या ऑल ऑफ द अबव। तो आपको क्या लगता है कहाँ पर पॉवर्टी विजिबल होगी, दिखाई देगी? अब पार्ट बी में आप लोगों को short answer, very short answer type question की जो ऑप्शन है उसको भी करना है, ध्यान से देख लीजिए। पहला क्वेश्चन है why are women employed in low paid work? तो एम्प्लॉयड मतलब उनको रोजगार दिया जा रहा है लो पेड वर्क में, तो ऐसा क्यों है? या फिर आप क्वेश्चन दूसरा भी कर सकते हो, why is educated employment unemployment a peculiar problem of India? तो जो आप लोगों का बेरोजगारी है वो एक प्रॉब्लम बनी हुई है भारत की, ऐसा क्यों है? तो ये बताना आप लोगों को, in which field do you think India can build the maximum employment opportunity? तो किस फील्ड में ज़्यादा मैक्सिमम एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी दे सकती है, ये आपको बताना है कौन सी फील्ड में। अगर नहीं आता तो आप लोग ऑप्शन क्वेश्चन कर सकते हो। What is the difference between economic activities and non economic activities को समझाइए। Third question, distinguish between cabinet and council of ministers, या फिर अगर नहीं आता तो आप लोग write a short note on the collective responsibility of वाला क्वेश्चन कर सकते हो। Question number 4, distinguish between population growth and the population change, या अगला क्वेश्चन यहाँ पर compare the east flowing and west flowing rivers of the peninsular plateau. ठीक है, ये क्वेश्चन कर सकते हो। आप answer the following question in 150 words में आप लोग करना है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन ही है। तो देखते हैं वाई हैज़, माफ़ कीजिएगा, लॉन्ग क्वेश्चन टाइप क्वेश्चन ही है। तो why has India rich heritage of flora and fauna, ऐसा क्यों है? तो बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड क्वेश्चन है, कर लीजिएगा, अगर नहीं आता आप लोग अथवा वाला क्वेश्चन कर सकते हो। Distinguish between tropical evergreen forest and deciduous forest में अंतर बताइए। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है quite a few species of plant and animal endangered in India और ये ऐसा क्यों हो रहा है ये बताना है। नहीं आता तो माइग्रेशन माइग्रेशन क्या होता है और a determination factor of population change किस प्रकार से ये चेंज वर्क करता है ये बताना है आप लोगों को। सेवन्थ क्वेश्चन में यहाँ पर discuss the difference between the Himalayan and the peninsular rivers को समझाइए अच्छे से। तो आप क्या करना, अगर ये नहीं आता what are the causes of water pollution. Question number eight क्या कह रहा है देखते हैं, write the main features of Ganga drainage system, ठीक है, अगर नहीं आता तो write the main features of Indus river drainage system ये कर सकते हो। और क्वेश्चन नेक्स्ट जो है वो आप लोग को मैप वर्क मिला हुआ है, इसके क्वेश्चन आप लोगों को करने हैं। अब क्वेश्चन जो लास्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि show the following rivers on the given map of India. तो मैप ऑफ इंडिया की बात करें तो आप लोगों को क्या दिखाना है, गंगा रिवर दिखाना है, नर्मदा को दिखाना है, तापी नदी को दिखाना है, महानदी और इंडस वैली को आप लोगों को दिखाना है, नदी को दिखाना है। तो इस तरह से आप लोगों को क्या करना, मैप में ये पांच क्वेश्चंस को दिखाना है इसके जो है। अब question number ten, show the following continent of the map on the world. तो वर्ल्ड मैप में आप लोगों को कंटिनेंट समझाने हैं, क्या एशिया कॉन्टिनेंट बताइए, अफ्रीका बताइए, नॉर्थ अमेरिका, साउथ अमेरिका और लास्ट कंटिनेंट यूरोप है। इसको वर्ल्ड मैप पे आप लोगों को क्या करना है, दिखाना है। उम्मीद है आप लोग पूरी वीडियो अच्छे से तैयार कर लोगे और अपने एग्जाम की तैयारी जो कि एनुअल एग्जाम है उसको अच्छे से प्रिपेयर होकर एग्जाम देने जाओगे। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा अपने सभी स्टूडेंट या सभी मित्रों को, फ्रेंड सर्कल में जितने भी स्टूडेंट हैं उसको भी शेयर करिएगा और उनसे जरूर कहिए चैनल सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि नाइन्थ क्लास की वीडियो आप लोगों को जो है इस एट्थ नेक्स्ट जो क्लास रहेगी आप लोगों की अच्छे से तैयारी के लिए आप लोगों को पढ़ाया जाएगा स्टार्टिंग से। तो टेंथ जिनका होगा उनको टेंथ की तैयारी इसी चैनल पर कराई जाएगी, जिनका नाइन्थ होगा उनको नाइन्थ की स्टार्टिंग से तैयारी कराई जाएगी। तो वीडियो में बने रहें। Thanks for watching this video.